सब्सक्राइब कीजिए इंजिन गुरुजी यूटूब चैनल को और बेल आइकन को दबाब कर पाएं नोटिफिकेशन सबसे पहले नमस्कार दोस्तों इंजिन गुरुजी यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरा नामिन अरेंद्री और आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से इस इस वीडियो में आपको बताने बॉक्स को में इंस्टॉल करते हैं कम्प्लिटी प्रॉसेजर में आपको बता हूँ में इंस्टॉल करने का आप इसे देखते जाहिए सबसे पहले कि यह उन्डॉक्सिंग लास वीडियो में देख लिया था तो इसे आपन कर लेते हैं इसमें जो जो दो निकलते हैं सबसे पहले यह जो चार्जर आप देख रहे हैं इसे आप कनेक्ट कर देंगे लेटेशी ठीटी बें अब यह वाला इसमें राइट पांच प्रॉन इसके बाद में स्केटर बॉक्स हम बार निकालने के बाद में और इसके बाद में हम ओडियो वीडियो क्या बने लिए यहां इसके साथ ओड़े वीडियो के बलाती है लेकिन मेरे पास में एचली में केबल है तो मैं यूज कर ले तो ओड़े वीडियो निकालती उसे निकाल कर आप इस तरह से कि अगरे को एक एक बार यहां पर किनेक्ट कर देते हैं और यह लगाने के बाद में अम बॉक्स को रख एते हैं अभी बॉक्स विस्टार्ट हो रहा है और यह जो पेबल से अपने लसीडी या टीवी के पीछे कि जासा कि आप देख सकते हैं यह लगा हुई है लगाने के बाद में जैसे यह लगाते और पावर उन करते हैं तो इस तरह से आप देख सकते हैं स्क्रीन पर सॉलिड का लोगो आ जाता है आप देख सकते हैं तो कि आप देख सकते हैं यह लगा देख सकते हैं इसके बैक साइड में फिन वाला जो है उसमें लगा रेता हूं जैसे ही हमने कनेक्ट किया है यहां पर कनेक्टिविटी आ चुकी है और यह चल रहा है इसके लिए यहां पर मैं चाहूंगा कि HDMI केबल लगा लेता हूं कि मेरे पास में पड़ी है इसके साथ में HDMI नहीं आती होड़े वीडियो यह आती है जैसे ही हम कनेक्ट करेंगे करने के पाद में आपको स्विच करना होगा टीवी से आपको सॉर्स में आपको जो सारे बहुत अच्छे से दिखताएंगे यहां पर जो भी पर चैनल इस पर available है भी आप देख सकते हैं अब देख सकते हैं जो चैनल पहले से इसमें सेव है वह आज यहां पर आप देख पाएंगे और जो जो जिए नहीं है और एंटर करने के बाद में आपको satellite settings में जाना है सबसे पहले इसमें जो channels है वह सबसे पहले पूरे channels delete कर दीजेगा delete all channel आप कर देए yes कर दीजेगा उसके बाद में आप back आ जाईए और installation में जाएंगे installation में satellite setup पर आप जा सकते हैं यहां पर related satellites है आपका वो आपको select करना होगा जैसे कि यह अभी 93 है वो आपको select करना है डारेक्ट टीवी डिल डारेक्ट प्रस है या जी सेट 15 बोल सकते हैं वो आप select कर लीजगा कोई भी इसमें कोई जरूरी नहीं है कि यही आप select करें कोई भी select कर ली जगा और यहां पर आप LMB power on रखेंगे और तूरनल कोई ज़रूरत नहीं है और डिस्क की से switch अगर आपको select करना होगा जैसे कि यहां पर A, B, C दिखा हुआ है तो मैं आपको disk की सी use नहीं कर रहा हूँ तो इसके A आपको use करना है यह LMB1, LMB2, LMB3 के नाम से की होता है तो आपको select कर सकते हैं इसके बाद में scan के लिए यहां पर blue color का button आपको press करना होगा और यहां पर scan type select करना होगा प्लॉराइजेशन वर्टिकल है यहां पर और लास्ट option scan type में आप इसे auto कर दीजगा तो इसमें सभी तरह के जितने भी चैनल होगा वो सारे चैनल होगा यहां पर मिल रहे हैं वो सारे चैनल की लिस्ट में मिल जाएगी जो हम देख सकते हैं अब मिन तो अब हम जाएग है अब हम ओके किया है कि 112 चैनल्स हुर्ड़ं अब है और इसमें हम देख सकते रहे प्रॉपर ली नहीं है समय से बसंद टीवी देख सकते हैं जिस्ते यह सारे चैनल समय दिखे हैं उमीद करता हूं दोस्तों मेरा इंस्ट्रिशन का वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही साथ मैं आप पूरता दूं कि नेक्स वीडियो में मैं आप पूरताने वाल हूं इसकी कंप्लीट सैटिंग की क्या क्या सैटिंग्स के अंदर है वह तो उसका वेट कीजिए जिसमें आपको जानकरी मिल पाई